हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। और फ्रेंड्स देखिए, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ शेयर करने वाले हैं। जैसे बहुत सारे जितने भी 2019 बैच के प्रशिक्षु हैं उनका बस यही कमेंट्स आ रहा है कि क्या हमारा जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो कब से हम लोग फिलअप करेंगे, क्योंकि जो हमारा थर्ड सेमेस्टर है स्टार्ट हो चुका है बट अभी एडमिशन नहीं हुआ है। और अगर एडमिशन नहीं होता है तो फिर हम जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है उसको फिलअप भी नहीं कर पाएंगे। और जो यूपी स्कॉलरशिप की लास्ट डेट है वो भी बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हो कम दिन रह गया है। तो हम किस तरीके से क्या करें, प्लीज़ इस पर आप एक वीडियो प्रोवाइड कीजिए, ठीक है। तो हम आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे आप सभी को जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर एक प्रशिक्षु के पास ये इन्फॉर्मेशन, मैसेज, जानकारी पहुंच सके। तो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हो कि हम सरकारी रिजल्ट पर हैं और कुछ कमेंट्स देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप सभी को कुछ कमेंट्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, जिनका ये पूछना है कि स्कॉलरशिप की डेट आगे बढ़ेंगी या फिर नहीं, इस पर एक वीडियो प्रोवाइड कीजिए। फिर यही कह रहे हैं, यानी इनका सवाल एक ही है कि क्या जो स्कॉलरशिप की डेट है वो बढ़ेगी या फिर नहीं। सबसे पहले आप देख सकते हो कि हम सरकारी रिजल्ट के पेज पे हैं। हम थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर आप देख सकेंगे कि है यूपी स्कॉलरशिप अप्लाई ऑनलाइन, ठीक है। इस पे हम लोग क्लिक करेंगे। यहाँ पर पूरा इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि कब से स्टार्टिंग डेट से कब से, क्योंकि जो आप सभी का स्कॉलरशिप होता है ये इसी पेज से भरा जाता है, आप कह सकते हो इसी साइट से भरा जाता है। आप चाहे जो कोई भी कोर्स कर रहे हो, लेकिन यहीं से आपका स्कॉलरशिप का ऑनलाइन फॉर्म किया जाता है। फिलहाल आप यहाँ देख सकते हो, हम थोड़ा इसको करते हैं जूम, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक मिनट, ठीक है, फिर से एक बार सर्च करते हैं, थोड़ा प्रॉब्लम था। सो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं यूपी स्कॉलरशिप अप्लाई ऑनलाइन, ठीक है। इस पे हम लोग क्लिक करते हैं और बहुत सारे ऐड आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकेंगे कि बोल रहा है कि जो यूपी स्कॉलरशिप, ठीक है, यहाँ पे स्टार्टिंग डेज कब से स्टार्ट हुआ है, यहाँ पे पूरा इन्फॉर्मेशन दिया गया है। देखिए यहाँ पर जो इस फॉर्म की शुरुआत हुई थी 24/7/2020, ठीक है, और लास्ट डेट जो है वो है आपका यहाँ से 15/12/2020, यानी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर देखिए सबसे महत्वपूर्ण ये आपका प्री मैट्रिक और यानी क्लास 9 से 10 तक यहाँ पे दिया है। और जो पोस्ट मैट्रिक अदर आप कोर्स करते हो या फिर UG PG diploma certificate course करते हो तो ये इसकी डेट की शुरुआत हुई थी जो कि 1/8/2020 से और 15 दिसंबर 2020 तक है। और आज है 8 दिसंबर और आपके पास जो टाइमिंग है बहुत ही ज़्यादा कम है।
और एडमिशन अभी तक नहीं हुआ। प्लस सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण कि आप सभी का अभी रिजल्ट तक नहीं आया है, तो आप किस तरीके से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। जी हाँ फ्रेंड, जब तक आप सभी का रिजल्ट नहीं आ जाता तब तक आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हो, क्योंकि उसमें जो भी डाटा होता है वो फिलअप करना होता है, उसी के अनुसार पर आप सभी को स्कॉलरशिप दी जाएगी। ठीक है, प्लस आप सभी का अभी तक एडमिशन भी नहीं हुआ है। बहुत सारे प्रशिक्षु ये पूछ रहे थे कि अगर हमारे किसी भी सब्जेक्ट में बैक आ जाता है तो क्या हम थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन लेंगे या नहीं। तो जी हाँ फ्रेंड्स, आप बिल्कुल, क्योंकि उसमें कोई भी रोक नहीं होता है। आपके कितने भी, जैसे कि मान लीजिए एक या दो सब्जेक्ट में बैक आया है तो आपको थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन मिल जाती है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप जैसे कि आप सभी को पता है कि इस बार का जो नियम है, अगर आप सेकंड सेमेस्टर में बैक आ जाती है तो फिर आपको first semester and second semester दोनों एग्ज़ाम देना होगा, क्योंकि अभी जिन प्रशिक्षुओं को बैक लगा था वो ऐसे ही हुआ, उन्होंने जिसका बैक लगा था, ठीक है, और जैसे कि वो भी दिए, प्लस अभी फोर्थ सेमेस्टर का जो एग्ज़ाम है उनका जनवरी यानी जनवरी 2021 में करवाया जाएगा। तो यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे मेन जो हमारा पॉइंट है कि क्या स्कॉलरशिप का डेट बढ़ेगा या फिर नहीं। तो फ्रेंड्स, हर बारी की तरह, क्योंकि पहले भी डेट बहुत ही ज़्यादा कम था, फिर से इसको बढ़ाया गया और 100% तय है कि इस बार भी जो यूपी स्कॉलरशिप का डेट है वो बढ़ाया जाएगा, क्योंकि बहुत सारे डिप्लोमा अभी तक एडमिशन नहीं हुआ है। इसके वजह से बहुत सारे लाखों ऐसे स्टूडेंट हैं जो स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप नहीं कर पाए हैं। और अगर सही बात कहें आप सभी को कि जो सरकार की रणनीति होती है कि बहुत सारे प्रशिक्षु या आप कह सकते हैं स्टूडेंट्स स्कॉलरशिप का फॉर्म तो फिलअप करते हैं, बट गिने चुने स्टूडेंट्स का स्कॉलरशिप आता है और बहुत सारे स्टूडेंट्स का नहीं आता है। सो आप सभी का काम है स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप करना। तो यहाँ पर हम बिल्कुल सटीक शब्दों में कहेंगे कि जो स्कॉलरशिप का डेट है वो 100% आगे बढ़ना चाहिए और हर बार ही बढ़ता भी है। ठीक है, तो आप सभी को बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अगर हम बात करें कि जो रिजल्ट है वो चाहे 2019 बैच का हो या 2018 बैच का हो, या जिन प्रशिक्षु का बैक लगा था उन प्रशिक्षु का रिजल्ट जो है, क्योंकि आप सभी को पता है 5 दिसंबर से आप सभी की कॉपी चेक हो रही है और 20 दिसंबर तक चेक होंगी। उसके बाद आप सभी का रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा, जो कि दिसंबर के लास्ट वीक में या फिर जनवरी के फर्स्ट वीक में 100% मैं कह रही हूँ कि आप सभी का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। ठीक है, तो I hope कि आपको ये भी इन्फॉर्मेशन है बहुत ही अच्छी लगी होगी, क्योंकि इस ठीक है, तो स्कॉलरशिप का जो डेट है वो 100% आगे बढ़ेगी, आप सभी को बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। और भी अगर आपके जो कुछ भी डाउट रह जाते हैं कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट्स करके बता सकते हो। ठीक है, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेशन के साथ प्लस नई क्लासेस में। Thanks for watching, take care and best of luck.